हाई नमस्कार अदाव सश्टियकाल मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट तन्वीर जो सोसता रहते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके खुसियों के बारे में इसलिए तो मैं हमेशा आपके लिए ऐसी जानकारी से भरपूर वीडियोज लेकर के आता रहता हूँ जो आपको देख खुसियों की शोगात ऐसे जानकारिया जो आपके लिए हो सके मददगार दोस्तों देश की आर्थिक नगरी मुंबई को ऐसे ही सपनों की नगरी नहीं कहा जाता है यहाँ पर आप अपनी हर बजट में लाइफ को फुल इंजॉय कर सकते हैं खाशयतों से भरी इस नगरी की जितनी भी तारीफ करें कम लगती है तो अगर आप भी रहते हैं मुंबई या फिर उसके आसपास के किसी इलाके में या नहीं तो घूमने के ख्याल से ही गए है और इसी बीच आ गया आप में से किसी का बर्थ डे या फिर एनिवर्सरी लेकिन इस सेलिबरेशन को आप घर के बाहर मना कर यादगार बनाना चाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि यहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसी जगों के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ पर आप अपना बर्थ डे या फिर एनिवर्सरी या फिर इस ताइब के किसी भी एविन को बहुती अच्छे तरीके से मुमबई में सेलिबरेट कर सकते हैं तो चलिये फड़ाफट से जान लेते उन अच्छे कैफे के बारे में जो की मुमबई में अवेलेबल है उन्चार नहीं मेरा मतलब है उन मुंबई के कैफे के बारे में सबसे टॉप पर जिसका नाम मेरे जहन में आया है वो है लोटस कैफे और यह लोटस कैफे मुंबई के बहुत ही फेमस होटल जे डवलू मेरियेट के अंदर में अवेलेबल है इसके तारीफों में अगर सब्द कहें तो लाजवाब, शानदार, खुपसूरत, एट्रैक्टिव, एट्सेक्टरा एट्सेक्टरा है यहां का इंटीरियर आपको दिवाना बनाने के लिए काफी है इस लोटस कैफे में आप अपने स्पेशल डे को सेलिबरेट करने के लिए नॉर्थ इंडियन, इटैलियन, कॉंटिनेंटल और एसी आई खाना ओर्डर कर सकते हैं दूसरे नंबर पर है ग्रेंड मा कैफे खाशियतों से भरे मुंबई के इस ग्रेंड मा कैफे में आपको फ्री का वाइफाई और वैलेट पार्किंग के साथ साथ शांदार सर्विस का मज़ा मिल जाएगा ये दिखने में जितना लाजवाब और खुबसूरत है वही अगर खाने पिने की बात करें तो खाने पिने का टेस्ट भी बिलकुल हटकर है और स्वाद से भरपूर है जो कि आपके खाने के शौक को और ज़्यादा बढ़ाने का काम करेगा अब तीसरे नमबर पर है काला घोरा कैफे मुंबई के सबसे फेमस जगों में से एक है काला घोरा कैफे यहाँ पर सभी लोग जाना चाते हैं यहाँ के क्राउंट से किसी तरह से आपको कोई परिशानी नहीं होगी जबकि आपको बहुत अच्छा फील होगा और इस कैफे में वाइफाई की फैसिलिटी तो मिल ही जाएगी और सबसे अच्छी बात यहाँ पर आप कम बजट में भी बहुत अच्छी पाटी कर सकते हैं चौते नमबर पर है शानदार शामवेन कैफे अगर आप क्लासिक कैफे का मजा लेना चाते हैं मुंबई का सामवेन कैफे जबरदस्त है आज के सोशल मीडिया जमाने में अगर आप फोटोग्राफी के शौकीन है तो ये कैफे बहुत ही जादा इंस्टा फ्रेंडली कैफे है यहाँ पर आपको एक से बढ़कर एक बैक्ग्राउंड मिल जाएंगे जहाँ पर आप बहुत सारे फोटोज क्लिक करवा सकते हैं और सबसे इंट्रेस्टिंग और अच्छी बात यह है कि इस कैफे में भी आप काफी लो बैजट में फुल ऑन पाटी इंजवाई कर सकते हैं पाँचवे नंबर पर है मुंबई का प्रिथवी कैफे अगर आप कैफे में बैटे बैटे मुंबई के बाहर का नजारा देखना चाहते हैं तो जुहू का प्रिथवी कैफे आपके लिए जबरदस्त ऑप्शन है खास कर अगर आप अपने पार्टनर के साथ रोमांटिक डेट को इंजवाई करने के मूड में हैं फिर तो मेरे दोस्तों इस कैफे से बढ़िया कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं हो सकता है छटे नंबर की बात करें तो वह है मुंबई का सबसे खुबसूरत गार्डन मंगर कैफे मुंबई के विले पाडले स्थित गार्डन मंगर कैफे का अपना अलग ही जलवा है यहां का माहुल आपको पूरी तरह से रिफ्रेस करने का काम करेगा इस कैफे में आपको खाने के लिए अच्छी अच्छी चीजे तो मिलेंगे ही साथ ही यहां का जो कॉफी है जो की बहुत जादा फेमस है वो आपको रॉयल फिल कराईगी हलाकि मुंबई में इन सब कैफे के अलावा भी एक से बढ़कर एक कैफे मौजूद है जहां जाकर आप अपने स्पेशल डे को फुल इंजॉय कर सकते हैं लेकिन दोस्तों जो छे कैफे के बारे में मैंने आपको बताया है यह ऐसे कैफे हैं जहां पर आप सरिफ लो बजट में बहुत ही अच्छे से अपने पाटी को इंजॉय कर सकते हैं और साथी साथ आप अपने दिन को यादगार और अपने पाटी को शांदार बना सकते हैं आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेर भी करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए आपको हमेसा मिलते रहें फिलाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए सलाम दो और रिकम प्रणाम सस्तियकाल कीप वाचिंग, कीप स्माइलिंग, अपना और अपने साथ सब का ख्याल रखें